तो कहानी की शुरुआत में हम एक वार के दोरान डैन और उसके साथियों को पानी में गिरते हुए देखते हैं यहां से 28 साल पहले की कहानी बताई जाती है जहां डैन एक हाई स्कूल में बायलेजी का टीचर होता है डैन अपनी वाइफ एमी और बेटी मूरी के साथ रहता है डैन को आर्मी रिसर्च लैब में काम करने का इंट्रेस्ट होता है इसलिए उसने आर्मी रिसर्च लैब में जॉब एपलाई किया होता है जिसका आज ही के दिन इंटर्व्यू है डैन अपने घर जाता है आज उसके पिता ने उसे छोड़ दिया था तबसे ही डैन उनसे बात नहीं करता है इसके बाद डैन अपने इंटर्व्यू के लिए जा रहा होता है जिस दौरान उसे कॉल से पता चलता है कि उन्होंने उसको रिजेक करके वो जॉब किसी और को दे दी है डैन को बहुत गुसा आता है औ हाँ 2021 में वाइट स्पाइक्स नाम के एलियन और इंसानों के बीच जंग छिड़ गई है और वो इस जंग में हार रहे हैं अगर ऐसा ही चलता रहा तो अगले 11 महिने में पूरी धरती से इंसानों का खात्मा हो जाएगा आज सभी को हेल्प करने का कहती है ताकि वो इस पाल उठाने लगते हैं जिसके चलते सभी फ्यूचर में जाने के लिए विरोध करने लगते हैं असल में सभी को सिर्फ साथ दिन के लिए भेजा जाता है अगर वो साथ दिनों तक वहां जिंदा रहे तो वापस पास्ट में आ जाते हैं इधर मूरी भी इस बात से परिशा में लडने के लिए भेजने वाले हैं. वो डैन को ये भी बताते हैं कि उसकी साथ साल में डेथ हो जाएगी. डैन उनसे कुछ पूछ पाता, तब ही उसके हाथ में एक डिवाइस लगा दिया जाता है ताकि वो लोग डैन को इसलिए वो डैन को वहाँ जाने से मना करती है जिस पर डैन बताता है कि उन्होंने मेरे हाथ पर टैकर लगा दिया है इसलिए अब चाहकर भी वो कुछ नहीं कर सकता जिस पर एमी डैन को उसके पिता की हेल्प लेने को कहती है क्योंकि सिर्फ उसके पिता ही उस डिवाइस को बाहर निकाल सकते हैं इसके बाद वो अपने पिता के पास जाता है जहां उसके पिता डिवाइस को निकालने के लिए तयार हो जाते हैं पर पुरानी बातों को याद करते हुए दोनों के बीच बहस होने लगती है इसलिए डैन घुसे में उस डिवाइस को निकलवाए बिन पर लिटेन्ट हाट का कहना था कि एलियन्स ने उनकी रिसर्च लैब पर अटेक किया है अगर वो लैब तबाह हो गई तो वो वार में हार जाएंगे इसके बाद सभी को एक जगा पर बुलाया जाता है और फिर एक-एक करके उन्हें फ्यूचर में भेजने लगते हैं जिस दौरान सिस्टम में कुछ खराबी आ जाती है और फिर एक-एक करके सभी नीचे गिरने लगते हैं यह वही सीन था जो हमें कहानी की शुरुआत में दिखाया था यहाँ डैन और कुछ लोग एक स्विमिंग पूल में गिरते हैं जबकि बाकी के लोग जमीन पर गिरकर मर जाते हैं यहाँ के हालाद देखकर वो सभी दंग रह जाते हैं क्योंकि हर तरफ सिर्फ एलियन्स थे इसके बाद हम फ्यूचर की दुनिया की करनल को देखते हैं जो बचे हुए लोगों से कॉन्टेक करती है वो डैन को टीम लीडर बनाते हुए कहती है कि उसे रिसर्च लैब में फंसे लोगों को बचाना होगा डैन अपनी टीम के साथ लैब की और निकल जाता है सभी लैब पहुँच जाते हैं और देखते हैं कि एलियन्स ने सभी लोगों को मार दिया है जब करनल को इस बारे में पता चलता है उसे पूरी तरह तबा करने के लिए निकल जाती है करनल बताती है कि डैन और उसके साथियों के पास सिर्फ तीन मिनिट है जिसके बाद लैब को बलास्ट कर दिया जाएगा पर जब वो लोग लैब के बाहर जा रहे होते हैं तब ये एलियंस उन पर अटैक कर देते हैं ये एलियंस बहुत ही ताकतवर होते हैं और उन पर गोलियों का कोई असर नहीं होता है एलियंस के अटैक में डैन के कुछ साथी मारे जाते हैं अब जैसे ही बचे हुए लोग लैब से बाहर आते हैं तब वहां बहुत सारे एलियंस आने लगते हैं और उन लोगों का P사 करने लगते हैं इसी बीच वहां आर्मी आ जाती है पर एलियंस उनने जान से मार डालते हैं कोई रास्ता ना दिखने पर Dan और बागी के लोग एलियंस पर शूट करने लगते हैं थोड़ी ही दिर बाद वहां बॉम किराया जाता है, जिससे बहुत ही बड़ा ब्लास्ट हो जाता है, जिससे सभी एलियन्स मारे जाते हैं, साथ ही इस ब्लास्ट के कारण, डैन के कई साथी भी मारे जाते हैं, और कई घायल हो जाते हैं, अब जैसे ही डैन के आँख खुलती ह तो वो एक कैम्प में होता है, यहां पता चलता है कि ब्लास्ट में डैन के अलावा उसका दोस्त चारली ही बचा था, जब वो दोनों कैम्प के बाहर आते हैं, तो उन्हें अपनी टीम का एक आदमी और दिखता है, जिसका नाम डॉरियन है, डॉरियन फ्यूचर में तीसरी ब पस जाना नहीं चाता था, दूसरी और डैन जब करनल से मिलता है, तो उसे पता चलता है कि वो उसकी बेटी मूरी है, असल में मूरी फ्यूचर में बड़ी हो चुकी थी, डैन उसे करनल की पोस्ट पर देखकर बहुत ही खुश होता है, और खुशी से रोने लगता है, अब को बड़ी का कहना था कि फीमेल एलियन बहुत ताकतवर और घुसेल होती है, जो की जमीन के नीचे अपना घौसला बनाती है और इलियन्स को पैदा करती है, इस फीमेल एलियनस की हिफाजत सभी मेल एलियनस को मार रहे थे, لیکिन फीमेल एलियनस को मार पाना मुश्किल था, अगर female aliens मारी जाएं तो फिर और aliens पैदा नहीं होंगे और बचे हुए aliens को मार कर वो दुनिया को बचा लेंगे इसके बाद वो सभी उस जगह पर जाते हैं जहाँ female aliens जमीन के अंदर रहती थी इस जगह पर जाकर मुरी डैन को उपर ही रहने को कहती है और वो नीचे आकर female aliens को पकड़ने लगती है ये aliens बहुत ताकतवर होती है और वो अपने male aliens को आवाज लगा कर उन्हें बुलाने लगती है कुछी देर बाद वहाँ बहुत सारे aliens आने लगते हैं ये देखकर डैन अपनी बेटी को बचाने के लिए नीचे उतर जाता है आखिर में उस alien को पकड़ लिया जाता है और फिर उसे helicopter से center में फेज दिया जाता है पर तभी वहाँ कई aliens आ जाते हैं जिनके attack से काफी soldiers मारे जाते हैं इधर डैन और मूरी आमी की एक कार में बैट जाते हैं जहां डैन कार को ड्राइव करता है और मूरी aliens पर शूट करती है इसके बाद वो दोनों एक बीच पर पहुँच जाते हैं जहां एक भी alien नहीं था इधर मूरी डैन से घुसा हो कर पूछती है मूरी को रोता देख डैन बहुत दुखी होता है उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसने पास्ट में अपनी फैमिली को क्यों छोड़ा थोड़ी ही देर बाद वहां हेलिकॉप्टर आता है और समुदर के बीच बने आमी सेंटर में ले जाता है इस जगह को इतना खास बनाया गया था कि कोई भी एलियन वहां ना आ सके इस जगह पर ही उस फीमेल एलियन को रखा गया था मूरी उसका ब्लड सेंपल लेकर उसका डियने निकालती है डियने चेक करने पर उसे पता चलता है पर अभी तक उसे कोई अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता है इसके बाद वहाँ डैन आता है और मूरी को रेस्ट करने का कहता है आज ही के दिन डैन को यहाँ साथ दिन हो चुके थे इसलिए अब उसे वापस 2022 में जाना था डैन मूरी से पूछता है कि आखिर उसने उसे यहाँ क्यों बुलाया था जिस पर मूरी कहती है कि अगर यह टॉक्सिन बन गया तो इसे अपनी दुनिया में वापस लेकर जाना तुम्हारा काम है क्योंकि यहाँ और टॉक्सिन बनाने में काफी वक्त लग जाएगा जिस दौरान मेल एलियन्स उस फीमेल एलियन को आजाद कर देते हैं अब डैन को जल्द से जल्द उस जगह पर पहुँचना है जहां से वो वापस 2020 में जाएगा लेकिन इस जगह पर काफी एलियन्स आ चुके थे यहां डैन के साथ साथ चारली, डॉरियन और बाकी के कुछ लोग भी आए हुए थे डैन ल्यूटेनेंट हाट को वो टॉक्सिन देता है और बड़ी मात्रा में बनाकर फ्यूचर में भेजने का कहता है जिसके बाद एमी उसके पास आती है, तब डैन उसे फ्यूचर की मूरी के बारे में बताता है अब डैन फ्यूचर में होने वाले वार को रोकने के लिए कुछ करने का सोचता है इसलिए वो सबसे पहले डॉरियन के पास जाता है और उससे एलियन का नेल मांगता है जो कि डॉरियन ने फ्यूचर में जाकर अपने पास रख लिया था इसके बाद वो दोनों उस नेल को लेकर चारली के पास जाते हैं चारली उस नेल पर रिशर्च करता है तो उने पता चलता है कि उनके नेल्स पर जॉला मुखी की राख लगी हुई है जहां स्टूडन बताता है कि आज से हजार साल पहले चाइना में जॉला मुखी फटा था जिसकी लहरें रश्या तक भी पहुँच गई थी और फिर वो राख में बदल कर वहीं पर जम गई थी फिर कुछ समय बीतने के बाद वो जगह बर्फ से ढख गई खुद ही वहाँ जाकर उन एलियन्स को मारने का सोचते हैं अब डैन अपने पिता से हल्प मांगने के लिए जाता है क्योंकि उनके पास प्लेन था डैन अपने पिता को सारी बात बताता है और कहता है कि उसे एलियन्स को मारने के लिए रशिया के Glacier Island पर जाना होगा, जिसके लिए उसे उनके प्लेन और एक पाइलेट की जरूरत है, डैन के पिता उसकी बात मान जाते हैं, और साथ चलने के लिए रेडी हो जाते हैं, इसके अलावा डैन लिटनेंट हाट की मदद से बहुत सारा टॉक्सिन बनवा चुका था, यहां उन्हें पता चलता है कि कुछ एलियन्स अपने आपको जिन्दा रखने के लिए सो रहे हैं, जिसके बाद वो अभी टॉक्सिन से उन एलियन्स को मारने लगते हैं, जिस दौरान फीमेल एलियन्स चाग जाती है और उन सब पर हमला कर देती है, तब दौरियन सब को श चालाकी से उस पर शूट करते हैं, यह वही फीमेल एलियन्स होती है, जो कि बहुत ताकतवर है और उसे आसानी से मार पाना बहुत मुश्किल है, तभी वो वहां से भाग कर छुप जाती है और डैन पर अटैक करती है, यह देख डैन के पिता उस पर अटैक करके डैन को